हेलो दोस्तो मैं मौमा श्वैब आज का हमारा नया टॉपिक है VLDL means very low density lipoprotein आज हम इसके बारे में जानेंगे कि इसकी metabolism कैसे होती है तो पहली बात तो very low density lipoprotein जो है वो हमारा लिवर में बनता है जब ये liver में बनेगा तो ये बाहर निकलेगा जब जैसे ही ये liver से बनके बाहर निकलता है इसको बोलते है nascent VLDL nascent मतलब अभी विल्कुल चोटा सा बच्चा है अभी अभी ये create हुआ है तो इसको बोलते है nascent VLDL अब नेसेंट VLDL के पास क्या होगा ट्राई एसाईल ग्लिसराइड या फिर इसी को हम लोग ट्राई ग्लिसराइड या फिर टैग बोलते हैं उसके साथ साथ इसमें कोलेस्टरॉल होगा इसके बाद इसमें एक मेजर एपो प्रोटीन होगी जिसका नाम होगा कार्बोहाइडरेट सब कुछ चाहिए मिनरल वगरा तो इसी तरीके से इसका कार्बोहाइडरेट प्रोटीन मिनरल कौन है एचडियल एचडियल क्या करेगा नैसेंट VLDL को अपना C2 और E प्रोवाइड करा देगा जिसके कारण नैसेंट VLDL अब मैच्योर VLDL में कनवर्ट हो जाएगा अब मैच्योर VLDL के पास क्या होगा वही टैग होगा कोलिस्टाल के बाद एपो भी हेंडरेट के साथ साथ एपो ई भी आ जाएगा और एपो C2 प्रजेंट होगा अब जो तुमारा मैच्योर VLDL होगा इसमें क्या है ट्राइसाइल ग्लिसराइड को जो है अब यहां से कंजूम करना है खतम करना है इसका ब्रेकडाउन करना है तो इसको मैच्योर होने के लिए C2 की ज़रूत पड़िती C2 का मेन काम होता है जो LPL होता है उसको एक्टिवेट करना तो C2 LPL को एक्टिवेट करेगा जब LPL एक्टिवेट होगा तब यह टैग को ब्रेकडाउन कर देगा फ्री फैटी एसिड और ग्लिसराइल में और जब यह फ्री फैटी एसिड और ग्लिसराइल में ब्रेकडाउन हो जाएगा तो इसको muscle adipose tissue consume कर लेंगे अब इसमें tag का content बहुत हक तक कम हो गया तो आगे चलके ये क्या पजल जाएगा VLDL से आगे चलके ideal बन जाएगा इसमें tag का content कम हो गया तो ideal के पास tag कम amount में होगा जबकि cholesterol, easter और cholesterol जादा amount में होगा अब liver के पास E का receptor होता E की binding site liver जो है ये ideal को बांधने के लिए देखता है कि इसके पास apo e है अगर apo e होगा तो ये उससे कहेगा आओ मैं तुमको बांध लेता हूँ तो ये apo e को बांधने के लिए इसके liver के पास एक receptor होगा तो जो हमारा ideal बनेगा ये apo e के present होने के साथ सथ यहां खिच जाएगा अब ideal में तो tag, cholesterol, cholesterol, b-handed apo e है तो ये liver के दुआरा वापस consume कर लिया जाएगा कुछ केसों में ये इसके दुआरा consume नहीं करा जाएगा तो ideal जो है वो आगे चलके LDL में converted हो जाएगा LDL के पास क्या रहेगा, triacyl glycerol, tag बिल्कुल नहीं रहेगा इसके पास क्या रहेगा, cholesterol, cholesterol, उसके साथ साथ b-handed protein रहेगी अब LDL का receptor जो होता है वो peripheral tissue के पास होता है तो LDL को इधर खीच लाएगा, LDL जो होता है उस पे lysosome वर्क करके lysosome में जाएगा, वर्क करेगा तो इसको free cholesterol और amino acid में तोड़ देगा अब जो है जो भी हमने यहाँ पे पढ़ा है, उसको हिंदी में थोड़ा देख लेते हैं मतलब theoretical भासा में कि क्या कैसे लिखा है synthesis कहा होती है, liver में होती है nascent VLDL के पास क्या होता है, triacyl glyceride, cholesterol और apo B100 यह एपो B100 जो होता है वह बहुत major होता है जबकि हमने पढ़ा था kailo macron, kailo macron में B48 major protein था, यहाँ पे क्या है apo B100 एक major protein है, अब हम बात करते हैं mature VLDL की, mature VLDL में होता है tag, cholesterol, apo B100, apo C21 and apo E मिलेगा, then आगे बात करते है metabolism of VLDL, तो when they reach the peripheral tissue, जब यह peripheral tissue के पास पहुचता है तो इसका C2 जो है वो activate हो जागा, C2 activate LPL, LPL का क्या काम करेगा, tag को जो है fatty acid में convert कर देगा fatty acid are taken up by adipose tissue and muscle, remnant is now ideal, ideal मतलब intermediate density lipoprotein ideal contain tag कम होगा और more cholesterol होगा, ideal further loss करेगा triglyceride और tag convert हो जाएगा LDL में ideal taken by hepatic receptor, hepatic receptor कहां present होते हैं, liver में present होगे, अब बात करते हैं, pathway की, lipoprotein cascade pathway इसमें क्या होगा, VLDL से ideal फिर LDL बनेगा, तो VLDL से ideal बनना, ideal से LDL बनने की process को हम लोग बोलते हैं, lipoprotein cascade pathway अब function of VLDL की अगर हम बात कर लेते हैं, तो function of VLDL जो होता है, वो carry करता है, क्या, tag को कहां से from liver to peripheral tissue, पर इसमें जो ये tag होता है न, ये होता है endogenous, endogenous का मतलब होता है, ये body के अंदर बनता है, कहां बनता है, liver में बनता है, जबकि काईलो मैकरोन का भी ये ही function था, पर उसमें जो वो tag का transport करता था, liver से peripheral tissue में, वो dietary cholesterol था, तो उसमें exogenous होता है, इसमें endogenous होता है, एक और चीज, काईलो मैकरोन साइज में बड़े होते हैं, जबकि अगर हम VLDL की बात करें, तो ये साइज में काईलो मैकरोन की अपेच्छा चोटे होते हैं, तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद,